भाई अपनी ये जो सीरीज चल रही है most important concepts of grammar, आज ये इसकी नाइन्थ वीडियो है और ये इस सीरीज की सेकंड लास्ट वीडियो होगी। और जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, इस सीरीज के अंदर मैं आपको जितने भी कॉन्सेप्ट्स करा रहा हूँ वो सबके सब चैप्टर वाइज फॉर्म में करा रहा हूँ, ताकि जब ये सीरीज कंप्लीट हो तब तो आपको फीलिंग और सेटिस्फेक्शन आए ही कि मेरे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो गए। इसके अलावा जब आप एक वीडियो भी पूरी करते हो तो आपको फीलिंग वो सेटिस्फेक्शन आनी चाहिए कि उस पर्टिकुलर चैप्टर के मेरे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो गए। जैसे आज अपन प्रीपोजिशन चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स को देखेंगे, ठीक है। इसकी playlist भी मैंने क्रिएट कर दी है। यूट्यूब पे आप जाते हो ना, ऐसे होम वीडियोज ऐसे लिखा होता है, वहाँ playlist वाले सेक्शन के अंदर जाओगे। हालांकि इसका मैंने नाम अब चेंज करके रिवीजन बैच कर दिया है, तो वो playlist के अंदर आपको इस playlist की सारी वीडियोस मिल जाएंगी। पीडीएफ कहाँ मिलती है? कमेंट सेक्शन में मेरी ऐप का लिंक पिंड है, उसको इंस्टॉल कर लो। होम पेज पे ही फ्री पीडीएफ नाम से आपको आइकन दिखेगा, उस पर क्लिक करके आपको पीडीएफ मिल जाएंगी। आ जाइए शुरुआत करते हैं अपनी क्लास की। कॉन्सेप्ट नंबर 81, प्रीपोजिशन चैप्टर का पहला कॉन्सेप्ट आप डिस्कस कर रहे हैं अपन। Don't use preposition with these verbs, in verbs के साथ प्रीपोजिशन का यूज ना किया करें, ठीक है। जैसे आपने सुने होंगे इसके लिए डिस्कस के साथ अबाउट नहीं आता, एंटर के साथ इनटू नहीं आता, कंप्राइज के साथ ऑफ नहीं आता, इस टाइप की आपने चीज़ें सुनी होंगी। ये उसी रूल को लिखने का तरीका है कि इन वर्ब के साथ प्रीपोजिशन का यूज मत किया करो। क्यों मत किया करो भाई, क्या कारण है? कारण बिल्कुल सिंपल सा है कि सारी की सारी वर्ब ट्रांजिटिव है, इनको ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। आई मेरी बात समझ में? ये जितनी वर्ब हैं ये सारी की सारी ट्रांजिटिव वर्ब है। ट्रांजिटिव वर्ब कौन सी होते हैं? जिनको ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। जैसे अगर मान लो मैं एक सेंटेंस लिख दूंगा, we were discussing about the issue, मान लो मैंने ऐसे लिख दिया we were discussing about the issue, तो we subject हो गया, वर हेल्पिंग वर्ब हो गई, डिस्कसिंग मेन वर्ब हो गई। अगर तुमने अबाउट लिख दिया तो क्या होगा, वो जो आगे इशू वर्ड है वो तो अबाउट प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, लेकिन डिस्कस वर्ब तो ट्रांजिटिव है, इसको ऑब्जेक्ट चाहिए, हाँ कि ना। We were discussing, यहाँ सेंटेंस खत्म हो सकता है क्या? नहीं हो सकता ना, तो इसको तो ऑब्जेक्ट चाहिए था और वो ऑब्जेक्ट आपने पकड़ा दिया अबाउट को, तो गलत हो गया। We were discussing the issue आपको लिखना पड़ेगा। आ रही बात समझ में? तो ये इनके पीछे का कॉन्सेप्ट है कि जितनी भी वर्ब आपको नजर आ रही है सबकी सब ट्रांजिटिव वर्ब है, इनको ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है। अगर आप प्रीपोजिशन लगा दोगे तो ऑब्जेक्ट तो आगे जो लिखा है प्रीपोजिशन का बन जाएगा, तो इन वर्ब को तो ऑब्जेक्ट मिलेगा ही नहीं, जो कि गलत हो जाएगा। आओ सेंटेंस से और अच्छा समझ में आएगा। इन सेंटेंसेस को देखो और एक बार खुद से ट्राई करने की कोशिश करो। दो सेकंड मतलब वीडियो पॉज कर दिया करो और खुद से ट्राई करो।
हाँ जी, the play we are going to perform, वो प्ले जो हम परफॉर्म करने वाले हैं in the annual event, annual event में, उसमें तीन टोटल एक्ट हैं, ठीक है। ये जो दोनों वर्ब है ना, we are going to perform, वो प्ले जो हम परफॉर्म करने वाले हैं, प्ले की वर्ब है ये वाली, प्ले जो नाउन है उसकी वर्ब है कंप्राइज, और कंप्राइज का मतलब ही होता है कंसिस्ट ऑफ, या तो ऐसे रट लो, या सिंपल बात है कि कंप्राइज एक ट्रांजिटिव वर्ब होती है भैया, उसका ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। Comprises what, comprises total three acts. तो ये जो ऑफ प्रीपोजिशन है ये आपको ड्रॉप करनी पड़ेगी। क्लियर हुई इतनी बात? क्योंकि कंप्राइज वर्ब एक ट्रांजिटिव वर्ब होती है भैया, इसको ऑब्जेक्ट चाहिए होगा। अगर आप ऑफ लिख दोगे तो अगला नाउन तो इसका ऑब्जेक्ट बन जाएगा, इसलिए कंप्राइज के साथ ऑफ नहीं आता। जनरली रटा दिया जाता है, एंटर के साथ इंटू नहीं आता, डिस्कस के साथ अबाउट नहीं आता, कंप्राइज के साथ ऑफ नहीं आता। क्यों नहीं आता? क्योंकि सारी वर्ब ट्रांजिटिव है, इनको ऑब्जेक्ट चाहिए। Juhi strongly resembles of her grandmother in appearance and in temperament. Juhi जो है बिल्कुल अपनी ग्रैंड मदर को रिजेंबल करती है शक्ल में और टेम्परामेंट में। अब रिजेंबल भी ट्रांजिटिव होता है, ही रिजेंबल्स his father, है ना। रिजेंबल का मतलब होता है किसी के जैसा दिखाई पड़ना, किसी के जैसा आचरण होना। तो यहाँ पे रिजेंबल वर्ब ट्रांजिटिव है, इसलिए आपको ऑफ प्रीपोजिशन ड्रॉप करनी पड़ेगी ताकि इस रिजेंबल का ऑब्जेक्ट ग्रैंड मदर बने। अगर ये ऑफ रहेगा तो ग्रैंड मदर ऑफ प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाता। इनको करके दिखाओ जरा। हाँ जी, the police is investigating into the murder of the man whose body was found on the highway this morning. Police जो है वो इन्वेस्टिगेट कर रही है उस आदमी के मर्डर को जिसकी बॉडी मिली वहां पे। पहली बात तो पुलिस के साथ आर प्रीपोजिशन आती है, ठीक है, ये तो टाइपिंग एरर है, इसको मैं ठीक कर दूंगा बाद में। पुलिस के साथ आर प्रीपोजिशन बोल दिया क्या मैंने, पुलिस के साथ आर वर्ब आएगी यानी प्लूरल वर्ब आएगी। एक गलती तो इसके अंदर ये है, ये तो नाउन चैप्टर की मिस्टेक है कि पुलिस के साथ जो वर्ब है वो कैसी आती है, प्लूरल आती है। दिक्कत इसके अंदर ये कि इन्वेस्टिगेट तो ट्रांजिटिव वर्ब होती है, investigate something, he is investigating the murder, he is investigating the fraud, investigate transitive verb होती है, इसके साथ डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखोगे। हाँ, लुक इनटू लिखा होता तो लुक इनटू एक फ्रेजल वर्ब होती है, उसके साथ आता है इनटू। तो अगर ऐसे लिखा होता the police are looking into the murder, फिर ठीक हो जाता, क्योंकि वो क्या है, फ्रेजल वर्ब है, उसके में इनटू आता है। लेकिन इन्वेस्टिगेट तो अपने आप में ट्रांजिटिव वर्ब है, इसको तो ऑब्जेक्ट चाहिए, तो यहाँ पे जो इनटू है ये आपको ड्रॉप करना पड़ेगा ताकि इस इन्वेस्टिगेट का ऑब्जेक्ट, इन्वेस्टिगेट वर्ब का ऑब्जेक्ट बन जाए मर्डर। पुलिस के साथ जो आर वाली गलती है उसको मैं ठीक कर दूंगा।
Let's discuss about your current situation and try to find a situation solution. चलो डिस्कस करते हैं तुम्हारी करंट सिचुएशन को और एक सॉल्यूशन ढूँढने की कोशिश करते हैं। अब फिर से वही बात, डिस्कस तो ट्रांजिटिव वर्ब है और आपने अबाउट लगा दिया तो ये करंट सिचुएशन तो अबाउट प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट हो जाएगा, तो तो गड़बड़ है। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा let's discuss your current situation. Clear होगी इतनी बात? तो मुद्दे की बात ये थी कि भैया ये सारी की सारी जितनी वर्ब हैं ये सब ट्रांजिटिव वर्ब हैं, इनको ऑब्जेक्ट चाहिए होता है। अगर आप प्रीपोजिशन बीच में लगा दोगे तो ऑब्जेक्ट ही नहीं मिलेगा, तो ये गलत हो जाएगा, इसलिए प्रीपोजिशन को हम हटा देते हैं। नेक्स्ट पर आइए। Don't use preposition to after these verbs when they are followed by an indirect object. अब आपने कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा डाई ट्रांजिटिव वर्ब का। जैसे अगर मैं लिखूं he gave me a pen, he gave me a pen, मैं लिख के समझा देता हूं। He gave me a pen, ठीक है। अब आपने सुन रखा होगा ये जो गिव वर्ब है डाई ट्रांजिटिवली काम कर सकती है, यानी दो दो ऑब्जेक्ट रख सकती है। इसमें क्या हो रहा है देखो, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, इसको बोलते हैं इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और इसको बोलते हैं डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, ठीक है। कुछ चुनिंदा वर्ब ऐसी होती हैं जो दो दो ऑब्जेक्ट रख सकती हैं, उनके पास कह लो कि एक एक्स्ट्रा पावर होती है कि वो दो ऑब्जेक्ट रख पाए, ठीक। Indirect object generally human being वगैरह होते हैं, डायरेक्ट ऑब्जेक्ट कोई चीज़ होती है, या ऐसे समझ लो वर्ब से what, what का रिप्लाई होता है डायरेक्ट ऑब्जेक्ट और to whom, for whom, from whom का रिप्लाई होता है ये indirect object. He gave what a pen, to whom me. कुछ आई बात समझ में? तो इसमें एक चीज समझने की कोशिश करना, डायरेक्टली तो देखो ऐसा नहीं लिख सकते थे ही गेव मी, ऐसा नहीं लिख पाते ना अपन, लेकिन यहां लिख पा रहे हैं। आग, अगर मान लो मैं आपको कहूं ही गेव राहुल, कैसे लिख पाते हैं? नहीं लिख पाते ना। He gave something to Rahul लिखना पड़ता है, हाँ कि ना। लेकिन यहां वो टू कहां चला जाता है? एक्चुअली क्या है, वो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वाले स्ट्रक्चर में यहाँ पे वो प्रीपोजिशन अंडरस्टूड हो जाती है। यहाँ पे, यहाँ पे एक टू कह सकते हो कि छुपा हुआ है। मेरी कुछ बात आ रही है समझ में क्या कहना चाह रहा हूँ? इसी सेंटेंस को और अच्छा समझ में आएगा। देखो अगर इसी सेंटेंस को मैं पलट के लिखना चाहूँ, जैसे अभी तो मैंने लिखा है he gave me a pen, अगर मान लो मैं पेन को पहले लिखना चाहूँ he gave a pen me लिखूंगा कि टू मी लिखूंगा? He gave a pen me के टू मी, टू मी लिखना पड़ गया ना अब। तो कहने का मतलब ये कि जैसे ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वाला स्ट्रक्चर टूटेगा ना, तो इस मी के साथ आपको टू लगाना पड़ेगा, वरना नहीं चलेगा। ये स्ट्रक्चर की ही खासियत है कि अगर डाई ट्रांजिटिव वर्ब होती है तो उसमें इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट डायरेक्ट ऑब्जेक्ट वाला जब स्ट्रक्चर यूज करते हो तो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट से पहले जो प्रीपोजिशन है छुप जाती है, अंडरस्टूड हो जाती है। इतनी बात मेरी आई समझ में? अब देखो है क्या ना, इनमें से ज्यादातर वर्ब जो है वो डाई ट्रांजिटिव वर्ब है। जैसे आस्क को समझना, देखो ही asked to me a question. अब पढ़ते ही पता चल गया होगा टू गलत है यहाँ पे, क्यों गलत है, क्या लॉजिक है, रटने की जरूरत नहीं। देखो समझना, अगर आपने थोड़ा सा भी ध्यान से पढ़ रखी है कि कुछ डाई ट्रांजिटिव वर्ब आपको याद है तो ही सब्जेक्ट है, आस्क वर्ब है, आस्क तो डाई ट्रांजिटिव वर्ब होती है। पहले ह्यूमन बीइंग लिखते हो इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और फिर डायरेक्ट ऑब्जेक्ट लिखते हो। अब होना क्या चाहिए था, ये इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट बनता और ये डायरेक्ट ऑब्जेक्ट बनता, और डाई ट्रांजिटिव वर्ब के केस में तो ये टू प्रीपोजिशन अंडरस्टूड हो जाती है ना, तो इसको लिखने की जरूरत नहीं थी, बस इतनी बात है। जैसे यहाँ पे he gave to me a pen लिखोगे तो गलत हो जाएगा, he gave me a pen सीधा लिख सकते हो। तो मोस्टली इनमें से ज़्यादातर वर्ब का, सबका नहीं, कुछ अलग भी है, इनमें से ज़्यादातर वर्ब का ये लॉजिक है कि ये वर्ब अपने बाद जब ह्यूमन बीइंग लेती हैं तो इनका प्रीपोजिशन ज़रूरत नहीं होती, वो अंडरस्टूड हुआ होता है, क्योंकि ज़्यादातर इसमें से जो वर्ब है वो डाई ट्रांजिटिव वर्ब है। आई मेरी बात समझ में क्या बोला मैंने? मैंने कहा कि ये जितनी भी वर्ब हैं इनके बाद अगर आप ह्यूमन बीइंग लिखना चाहते हो, he asked to me he asked me, he begged to me he begged me, he informed to me he informed me, he advised to me he advised me, he allowed to me he allowed me, he called to me he called me, he assured to me he assured me, ऐसे चलेगा जी। अप्राइज का मतलब भी इन्फॉर्म करने जैसा होता है, किसी को किसी चीज़ की जानकारी देना। He apprised to me he apprised me. आ रही बात समझ में? ये जितनी वर्ब है अगर इनके बाद आपको ह्यूमन बीइंग लिखना है तो इनके बाद टू प्रीपोजिशन की आवश्यकता नहीं होती, डायरेक्ट लिख सकते हो आप। क्लियर हुई इतनी बात? एक तो वो वाला फंडा हो गया। ये वाली वर्ब ऐसी है, इसमें गलती बहुत कम ही बच्चा करेगा। अगर पेपर में एरर आया ना, ही आस्क्ड टू मी, सट से उड़ा देगा टू, अच्छा ही नहीं लग रहा बोलने में, है ना। ऐसे ही ही इनवाइटेड टू मी, अरे ही इनवाइटेड मी होगा, सट से टू उड़ा देगा। इसमें फंसने के चांस आपके बहुत ही कम है, फंसने के चांस है इनमें। ये ऐसी वर्ब है भैया, इनका ऑब्जेक्ट ह्यूमन बीइंग नहीं हो सकता। स्पोकन में आपने खूब सुना होगा ही प्रपोज्ड मी, नहीं, आप कोई चीज प्रपोज करोगे किसी के समक्ष तो ही प्रपोज्ड टू मी दैट, ऐसे बनाना पड़ेगा आपको। बहुत अच्छा लगेगा आपको। ही सजेस्टेड मी, नहीं भैया, he suggested to me that we should do this, कोई चीज सजेस्ट करी जाएगी। तो जितनी वर्ब है देखो आपको सुनने बोलने में बहुत अच्छी लगेंगी। ही टॉक्ड मी नहीं, ही टॉक्ड टू मी, आ रही बात समझ में? ऐसे ही ऐसे ही ही रोट मी नहीं, ही रोट टू मी। ये जितनी वर्ब हैं, ये जितनी वर्ब हैं, इनके बाद आप डायरेक्टली ह्यूमन बीइंग नहीं लिख पाओगे, इसमें आपको टू प्रीपोजिशन डालनी पड़ती है। उसमें नहीं फंसोगे, फंसोगे इसमें। तो इनको थोड़ा स्टार मार्क करके दो तीन बार चार बार पढ़ना, दिमाग में एक छोटा छोटा सेंटेंस इन पे सोचना। चलो कुछ सेंटेंसेस हैं, करके दिखाओ अपने आप, फिर मैं बताता हूँ।
हाँ जी। Whenever I visit Domino's, I always ask to the cook to put extra sauce on my pizza. जब भी मैं डोमिनो जाता हूँ हमेशा मैं कुक को बोलता हूँ कि एक्स्ट्रा सॉस डालियो मेरे पिज़्ज़ा पे, ठीक है। Ask somebody to do something, ask के बाद जब ह्यूमन बीइंग लिखते हो तो क्या ये टू प्रीपोजिशन की जरूरत पड़ती है? नहीं पड़ती ना, क्योंकि ये डाई ट्रांजिटिव वर्ब है। आस्क का इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा टू कुक, मतलब कुक, और ये टू पुट हो जाएगा इसका इन्फिनेटिव डायरेक्ट ऑब्जेक्ट, हाँ कि ना। I want to thank to Rita, मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ रीटा का। तो thank के बाद अगर ह्यूमन बीइंग लिखते हो तो क्या टू प्रीपोजिशन लगाते हो? ही थैंक्ड मी के he thanked to me, I thanked Rahul के आई थैंक्ड टू राहुल। तो thank verb जो है इसके बाद सीधा ह्यूमन बीइंग लिखा जा सकता है। I was upset because, मैं अपसेट था क्योंकि मेरे पेरेंट्स ने मुझे रोक दिया। I was upset because my parents forbid, forbid somebody from doing something, किसी को कोई काम करने से रोकना। फॉरबिड के साथ सीधा ह्यूमन बीइंग आता है। फॉरबिड वर्ब का स्ट्रक्चर क्या है? Forbid somebody from doing something, किसी को कोई काम करने से रोकना। He forbade me from watching television, he forbade me from going there, he forbade, he forbade me from talking to her. आ रही बात समझ में? Forbid somebody from doing something, ये ऐसी वर्ब हैं जिनके बाद ह्यूमन बीइंग सीधा लिखा जा सकता है, प्रीपोजिशन की आवश्यकता नहीं है। इनको करके दिखाओ आप जरा। मैंने कहा था ना उनमें नहीं फंसोगे, वो इजी है, फंसेंगे बच्चे ज़्यादातर इनमें। I apologized my client for cancelling the meeting at such a short, short notice. मैंने अपने क्लाइंट से माफ़ी मांगी मीटिंग कैंसिल करने के लिए कि इतने कम शॉर्ट नोटिस पे मैंने मीटिंग कैंसिल कर दी। अपोलोजाइज टू समबडी, उसने अपने पेरेंट्स के आगे प्रस्ताव रखा कि उनको एक वेकेशन के लिए जाना चाहिए केरला में, तो ही प्रपोज्ड his parents नहीं, ही प्रपोज्ड टू his parents. कोई चीज़ का प्रस्ताव रखा जाएगा किसी के समक्ष, तो यहाँ पे टू लगाना पड़ेगा प्रपोज के साथ। मेरे ग्रैंडफादर की जब डेथ हुई तो मैंने डॉक्टर से पूछा कि मुझे बताओ, मुझे एक्सप्लेन करो उनकी डेथ का कॉज। कोई चीज़ एक्सप्लेन करी जाएगी किसी व्यक्ति को, तो एक्सप्लेन का ऑब्जेक्ट बनेगा या the cause of his death. Explain का मुझे थोड़ी एक्सप्लेन कर दोगे, इंसान को थोड़ी एक्सप्लेन करोगे, उसके समक्ष एक्सप्लेनेशन दोगे। तो यहाँ पे I ask the doctor to explain me नहीं, to explain the cause of death to me. ये मी की जगह टू मी तो होगा ही होगा, और बेस्ट पोजीशन यहाँ रहेगी लास्ट में। वो पढ़ने से देखो आपको पता चलेगा, है ना। यहाँ पे एक ये सीधा सीधा ऑब्जेक्ट था तो इसके बाद यहाँ पे लिखना अच्छा रहेगा। जैसे he wrote me a letter गलत है, ठीक है, तो क्या लिखें, he wrote to me a letter की he wrote a letter to me, तो जो टू मी है एंड में चला जाएगा। ऐसे जैसे मैंने आपको वो नहीं लिख के दिखाया, he gave, he gave to me a book गलत हो जाएगा, क्या लिखना पड़ेगा, he gave a book to me, last में ले जाना पड़ता है ना। तो वो वाली बात है कि जो टू मी की पोजीशन है ऑब्जेक्ट के बाद होती है, लेकिन दिक्कत क्या, यहाँ तो ऑब्जेक्ट के रूप में पूरा क्लॉज है, ऐसे यहाँ ऑब्जेक्ट के रूप में आई अपोलोजाइज टू माई, ऐसे कोई डायरेक्ट ऑब्जेक्ट आगे है ही नहीं, तो सिचुएशन पे डिपेंडेंट होता है कि ये कहाँ जाएगा, ठीक। इस केस में जो टू मी की बेस्ट पोजीशन है वो यहाँ पे, ये आपको रीडिंग से पता चलेंगी भाई चीज़ें। चलो जी, अब थोड़ा सा प्रचार का समय आ गया है। अगर आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं और इंग्लिश के लिए कोई पेड बैच लेना चाहते हैं, और बैच भी ऐसा जो अपने आप में एक वन स्टॉप सॉल्यूशन हो, यानी उस बैच को लगाने के बाद फिर थ्योरी के लिए कोई बुक पढ़ना, प्रैक्टिस के लिए कोई और बुक ढूंढना, उन सब की ज़रूरत ना पड़े, अपने आप में एक वन स्टॉप सॉल्यूशन, यानी ग्रामर की बेसिक टू एडवांस थ्योरी भी बैच में ही, हर एक चैप्टर की प्रैक्टिस भी, ठीक है, नोट्स की हैंड रिटन पीडीएफ भी, प्रिंटेड चाहिए तो अमेज़न और फ्लिपकार्ट पे अवेलेबल है। जिन बच्चों के पास समय नहीं है, खुद नोट्स नहीं बना सकते, टाइप्ड फॉर्म में चाहिए तो अमेज़न फ्लिपकार्ट वगैरह से मंगा सकते हैं। फोटोज़ और नेमोनिक से पढ़ाई गई vocab, वैसी वाली vocab नहीं, ये वर्ड है चार सिनोनिम, ये वर्ड है चार एंटोनिम, रट लो ना, एक एक वर्ड की फोटो, नेमोनिक्स, सेंटेंस की क्लास के अंदर ही याद हो जाए। ऐसे पढ़ा रखी है 2023 की, 2022 की, 2021 की, सारे एसएससी एग्जाम्स की, सारे सीडीएस एग्जाम की, सारे एनडीए की एग्जाम की आपको vocab. Cloze test, parajumble, reading comprehension, इसके बाद यही क्यों आया, यहीं से क्यों शुरुआत करते हैं, ये चार ऑप्शन है, इसमें ये क्यों सेलेक्ट किया, ये वाला क्यों हटाया, थ्योरी प्लस प्री लेवल के प्रैक्टिस प्लस में मेंस लेवल की प्रैक्टिस। प्रीवियस ईयर पेपर भी डलवा रखे हैं पैनल पे आपके अटेम्प्ट करने के लिए, सीजीएल के, सीएचएसएल के, सीपीओ के, स्टेनो के, सीडीएस के। बीच बीच में लाइव इंटरेक्शन लेता रहता हूँ आपको, थोड़ा वैसे रिकॉर्डेड बैच है, आप अपनी पेस पे इसको कंप्लीट कर सकते हैं। बीच बीच में पुश करने के लिए लाइव इंटरेक्शन भी करता रहता हूँ। अब दिक्कत बच्चों को यह है कि सर रिकॉर्डेड बैच है तो डाउट कहाँ पूछूंगा, ये है सबसे मेन फीचर। ऐप पे भी एक डाउट का ऑप्शन है जहाँ पे आप डाउट पोस्ट करके अपने बैच के दोस्तों से बात कर सकते हो। उसके अलावा पर्सनल WhatsApp नंबर, जब आप एडमिशन लोगे उसके आठ से दस दिन के बाद एप्लीकेशन पे एक नोटिफिकेशन आएगी कि ये अमन सर का पर्सनल WhatsApp नंबर है डाउट के लिए, उसको आप अपने फ़ोन में सेव कर लेंगे और मेरे फ़ोन में उस हफ्ते में जितने बच्चों ने एडमिशन लिया होता है मैं पहले ही सेव कर लेता हूँ, ठीक है। फिर आपका जब मेरे पास मैसेज आएगा, आपका नंबर ऑलरेडी मेरे पास सेव्ड दिखाएगा, आप मेरे से वन टू वन बात करेंगे, कोई स्टाफ नहीं, कोई सिलेक्टेड स्टूडेंट नहीं, खुद मेरे को आप रिप्लाई करते हुए देखेंगे। किसी के पचास हज़ार के बैच में भी आपको ये फीचर नहीं मिलेगा।
इस एक फीचर पे रोज के पाँच पाँच घंटे डिवोट करता हूँ मैं अपने, तभी डेली डेली बैच लाना, हर पंद्रह दिन में बैच लाना, हर एक महीने में बैच लाना मेरे लिए पॉसिबल नहीं हो पाता। One stop solution, content plus doubt का आपका सीधा समाधान। ठीक है जी, आ जाइए। जो भी इंटरेस्टेड है, ये नीचे नंबर है, और कोई क्वेरी हो तो इस पर WhatsApp कर सकते हो, बाकी एप्लीकेशन पे बैच है, डायरेक्ट जाके परचेस कर सकते हो। कॉन्सेप्ट नंबर 83, बिकॉज होती है जी कंजंक्शन, बिकॉज ऑफ होती है जी प्रीपोजिशन, इन केस होती है कंजंक्शन, इन केस होती है जी एक प्रीपोजिशन, अनलेस होती है जी एक कंजंक्शन, विदाउट होती है जी प्रीपोजिशन। इसी की कंफ्यूजन आ जाती है, चाहिए थी कंजंक्शन लगा दिया बिकॉज ऑफ। अब इतनी ग्रामर तो मुझे लगता है अगर मेरे चैनल पे आए हो तो इतनी ग्रामर तो आपको आती होगी कि कहाँ प्रीपोजिशन लगानी है और कहाँ कंजंक्शन। जब दो क्लॉजेस को जोड़ना हो तो कंजंक्शन लगेगी, जब आगे सिर्फ नाउन दे रखा है, प्रोनाउन दे रखा है, ऑब्जेक्ट बनाना है तो प्रीपोजिशन लगेगी। ठीक है, बिकॉज कंजंक्शन है, बिकॉज ऑफ प्रीपोजिशन है। अब इसका मतलब क्योंकि है, ये भी कारण बताने के काम आती है, लेकिन स्ट्रक्चर का फर्क है, ग्रामर ग्रामेटिकल प्रोफाइल का फर्क है। इन केस माने अगर होता है, इफ जैसा सा मतलब होता है। अच्छा जी, इन केस कंजंक्शन है, इन केस ऑफ प्रीपोजिशन है, अनलेस कंजंक्शन है और विदाउट प्रीपोजिशन है। करके दिखाना जरा एक बार। इन सेंटेंसेस को पढ़ो और सोचने की कोशिश करो कि यहाँ मुझे कंजंक्शन चाहिए कि प्रीपोजिशन। हाँ जी, सेमी फिनाले जो था टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का, उसको रोक दिया गया हैवी रेन की वजह से। अब ये जो हैवी रेन है, यहाँ कोई वर्ब नजर आ रही है? नहीं। बिना वर्ब के क्लॉज बन सकता है? नहीं। तो इसका मतलब सिर्फ नाउन लिखा हुआ है यहाँ पे, नाउन प्लस एडजेक्टिव, तो क्लॉज तो बन नहीं रहा, तो कंजंक्शन नहीं चाहिए। क्या चाहिए? प्रीपोजिशन चाहिए। प्रीपोजिशन चाहिए तो आपको बिकॉज ऑफ का यूज यहाँ पर करना पड़ेगा। क्लियर हो गई इतनी बात? आई लव स्प्रिंग सीजन, मुझे स्प्रिंग सीजन पसंद है क्योंकि वो जो खिलते फूल, किनकी वजह से खिलते हुए फूलों और जो ग्रीन लीव्स होते हैं वो मेरे हार्ट को जॉय से भर देते हैं। मुझे स्प्रिंग सीजन पसंद है क्योंकि जो खिलते हुए फूल और हरे पत्ते जो होते हैं वो मेरे दिल को जॉय से भर देते हैं। अब ये दोनों सब्जेक्ट हैं और ये इनकी वर्ब है, तो यानी यहाँ पे क्लॉज बन गया। क्लॉज बन गया तो दो क्लॉज हो गए, दो क्लॉज हो गए तो कंजंक्शन चाहिए, बिकॉज ऑफ तो प्रीपोजिशन होती है। तो अगर मैं इस ऑफ को उड़ा दूंगा तो ये क्या बन जाएगी? तो ये कंजंक्शन बन जाएगी। क्लियर होगी इतनी बात? इनको करके दिखाओ जरा।
हाँ जी, Everyone bought groceries in bulk, हर किसी ने ग्रोसरीज बल्क में खरीद ली कोविड के दौरान, कहीं लॉकडाउन एक्सटेंड हो गया तो, है ना, उससे बचने के लिए। तो ये lockdown gets extended, lockdown plus gets, ये तो सब्जेक्ट प्लस वर्ब बन गया, यानी ये तो क्लॉज बन गया, क्लॉज बन गया तो यानी यहाँ पे कंजंक्शन चाहिए कि प्रीपोजिशन, कंजंक्शन, तो यानी इन केस ऑफ नहीं आ पाएगा, इन केस आएगा। आ रही है बात समझ में? You can call me any time in case any emergency, तुम मुझे किसी भी टाइम कॉल कर सकते हो इमरजेंसी के केस में। अब इमरजेंसी के बाद कोई वर्ब दिख रही है क्या? नहीं दिख रही ना, क्लॉज नहीं बन रहा, तो यहाँ पे क्या चाहिए? प्रीपोजिशन चाहिए। अगर यहाँ पे ऐसे होता ना, in case any emergency arises, in case कोई इमरजेंसी आती है, अराइजेस वर्ब लिखी होती तो ठीक हो जाता ही है, अभी वर्ब नहीं है तो यानी यहाँ पे प्रीपोजिशन चाहिए, तो यहाँ पे in case of any emergency आपको लिखना पड़ेगा। क्लियर होगी इतनी बात? अगला भी बिल्कुल आसान सा है, है ना, जैसे उसमें अपन ने पढ़ा वो ग्रामर के बेस पे डिफरेंस थे, अब मीनिंग के बेस पे डिफरेंस है। एक वर्ड है जी इंस्टेड ऑफ, इसका मतलब होता है की बजाय, कि ये करने की बजाय उसने ये काम कर लिया, है ना। Instead of doing this he did that, उसने ये काम करने की बजाय ये काम किया। इंस्पाइट ऑफ का मतलब होता है के बावजूद, in spite of having high fever, बहुत तेज बुखार होने के बावजूद उसने काम पूरा किया, के बावजूद। डिस्पाइट का और इंस्पाइट ऑफ का मतलब सेम होता है, मतलब सॉरी हाँ डिस्पाइट ऑफ ये वाला है, वो उसकी तरफ उंगली कर दी थी मैंने। डिस्पाइट और इंस्पाइट ऑफ का मतलब दोनों का सेम होता है, के बावजूद, बस इसमें ऑफ नहीं आता, ये ध्यान रखना, ठीक है। इंस्पाइट के साथ ऑफ आता और डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आता, दोनों का मीनिंग बिल्कुल सेम है, दोनों ही प्रीपोजिशन है। करके दिखाओ जरा। हाँ जी, in spite of buying a new car, कहना मीनिंग क्या देना था, एक नई कार खरीदने की बजाय मैंने डिसाइड किया कि पापा की विंटेज कार ही चला लूँगा, है ना। तो यहाँ पे कहना था क्या, की बजाय, और हमने इंस्पाइट ऑफ कह दिया यानी के बावजूद, ये तो मीनिंग गलत कर दिया। तो यहाँ पे मुझे लिखना चाहिए था इंस्टेड ऑफ। क्लियर होगी इतनी बात? ये काम करने की बजाय मैंने ये डिसाइड किया। इंस्टेड ऑफ फाइनेंशियल डिफिकल्टीज, कहना क्या था, डिफिक-, फाइनेंशियल डिफिकल्टीज के बावजूद उन्होंने कभी पैसे उधार नहीं लिए अपनी फैमिली या दोस्तों से, के बावजूद वाला मीनिंग देना था, मैंने तो की बजाय वाला मीनिंग दे दिया। तो यहाँ पे क्या है, या तो इंस्पाइट ऑफ लिखो या डिस्पाइट लिखो, या तो इंस्पाइट ऑफ लिखो या डिस्पाइट लिखो, दोनों चल जाएँगे। क्रिटिसिज्म फेस करने के बावजूद ये स्ट्रगल करता रहा एक एक्टर बनने की, डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आता, के बावजूद वाला मीनिंग तो ठीक है, बस डिस्पाइट के साथ ऑफ नहीं आता।
क्लियर हो गया जी इतना कॉन्सेप्ट। नेक्स्ट पे आ जाइए। अगर दो नाउन्स, अगर दो नाउन्स एंड कंजंक्शन से जुड़े हों, है ना, ऑब्वियस बात है प्रीपोजिशन किन के साथ लगती है, प्रीपोजिशन के बाद नाउन या प्रोनाउन आता है। अगर दो नाउन या प्रोनाउन एंड कंजंक्शन से जुड़े हों और दोनों अलग अलग प्रीपोजिशन लेते हों तो फिर अलग अलग लिखनी पड़ेगी, एक से काम नहीं चलेगा। एग्जाम्पल से ज़्यादा अच्छा समझ आएगा। एक बार इन दोनों सेंटेंसेस को पढ़ो, एग्जाम्पल से ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा ये बात। एक बार आप ट्राई करो फिर मैं कराता हूँ। हाँ जी, इट इज़ क्लियर दैट, ये बात साफ है कि मेरा जो बैग है वो सुपीरियर है लेकिन सस्ता है तुम्हारे वाले से। ये बात बिल्कुल साफ है कि मेरा वाला जो बैग है वो सुपीरियर है लेकिन सस्ता है तुम्हारे बैग से। अब एंड से जुड़ी हो चाहे बट से जुड़ी हो, दोनों ही कोऑर्डिनेट कंजंक्शन होती है, वो बात दोनों पर अप्लाई होगी। अब यहाँ पे बात क्या है कि सुपीरियर के साथ देन नहीं, सुपीरियर के साथ टू आता है और चीपर के साथ देन आता है, है ना। अब इसके साथ टू आता है, इसके साथ देन आता है, तो ये इकट्ठे ज्वाइन नहीं हो पाएंगे। आपको यहाँ पे लिखना पड़ेगा सुपीरियर टू। हाँ, ये योर्स दोनों जगह लिखने की जरूरत नहीं, ये अंडरस्टूड हो जाएगा। It is clear that my bag is superior to yours but cheaper than yours. ये योर्स दो बार लिखने की जरूरत नहीं है, वो वहां पे लिखा हुआ एक ही बार से काम चल जाएगा। लेकिन सुपीरियर के साथ टू आता है, चीपर के साथ देन आता है, तो ऐसे इकट्ठा करके काम नहीं चलेगा, वरना फिर सुपीरियर के साथ ये then understood हो जाएगा, जबकि सुपीरियर के साथ तो टू प्रीपोजिशन आती है, तो यहाँ पे आपको टू लिखनी पड़ेगी। Once I hand over the keys to you, एक बार मैंने चाबियां तुम्हें सौंप दी तो मैं जिम्मेदार नहीं हूं किसी प्रकार के लॉस या डैमेज का इस गाड़ी को। एक बार चाबी जैसी मैंने तुझे दे दी, उसके बाद कोई भी लॉस या डैमेज का मैं जिम्मेदार नहीं हूं। लाइबल का मतलब होता है जिम्मेदार, उसके साथ तो फॉर प्रीपोजिशन आती है, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लॉस के साथ ऑफ प्रीपोजिशन आती है, डैमेज के साथ टू प्रीपोजिशन आती है। तो यहाँ पे आपने क्या किया, लॉस और डैमेज दोनों को एंड से जोड़ा और टू से काम चलाना चाह रहे हो, नहीं चलेगा। For any loss of and damage to this car, आ रही बात समझ में? For any loss of and damage to this car, ये दिस कार दो बार लिखने की जरूरत नहीं है। For any loss of this car या for any damage to this car, ये दिस कार दो बार लिखने की जरूरत नहीं है, लेकिन लॉस के साथ ऑफ आता है, डैमेज के साथ टू आता है, तो दो बार आपको प्रीपोजिशन लिखनी पड़ेंगी। क्लियर हो गया? तो फंडा यही था कि अगर दो नाउन आपने कंजंक्शन से ज्वाइन कर दिए और दोनों के साथ अलग अलग टाइप की प्रीपोजिशन लगती है, तो ऐसा नहीं कि एक आप लगा दो और टाप दो, दोनों अगर अलग अलग प्रीपोजिशन लेती हैं तो अलग अलग ही लिखनी पड़ेंगी।
नेक्स्ट पर आ जाइए, अमंग वर्सेस बिटवीन। अब मुझे लगता है ये बात सब बच्चों ने पढ़ रखी होगी कि अमंग लगता है दो से ज़्यादा के लिए और बिटवीन लगता है दो के लिए। दो की बात करनी होती है तो बिटवीन आता है, लेकिन दो से ज़्यादा के लिए अमंग आता है। ये तो सबने पढ़ रखा है, लेकिन ध्यान रखना दो से ज़्यादा के लिए भी बिटवीन आ सकता है। Between can be used for more than two if there is a relation between the elements. अगर जिनकी बात हो रही है उनके बीच में रिलेशन है, खास करके आपको ऐसे सेंटेंस दिखेंगे कोई डील साइन होने वाली बात, जैसे डील साइन हो गई इन इन देशों के बीच में, या मैच खेले जा रहे हैं इन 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 देशों के बीच में, फिर चाहे पाँच देश भी लिख रखे होंगे ना तो बिटवीन लिखना पड़ेगा। ठीक है, अगर मैं कहूँ, अगर मैं कहूँ a tri series is being played between India, Sri Lanka and Pakistan, तीन है फिर भी बिटवीन लगाया मैंने, क्योंकि मैच आपस में खेले जाएँगे, इंडिया पाकिस्तान के साथ भी खेल रहा है, पाकिस्तान श्रीलंका, श्रीलंका इंडिया, आपस में इनका रिलेशन है। डील साइन करने की बात हो, मैच खेल, मैच खेलने की बात हो, तो बिटवीन दो से ज़्यादा के लिए भी लगाया जा सकता है। वैसे जनरली अमंग दो से ज़्यादा के लिए और बिटवीन दो के लिए। करो ज़रा। हाँ जी, my mother stood among me and my brother, मेरी माँ जो है मेरे और मेरे भाई के बीच में खड़ी हो गई और उन, उसने हमें कहा एक दूसरे से लड़ना बंद करने के लिए। ठीक है, तो ऑब्वियस बात है दो लोगों की बात हो रही है तो यहाँ पे अमंग थोड़ी आएगा, बिटवीन आएगा। रेलवे अथॉरिटी ने चेतावनी दी थी कि भैया अपने बिलोंगिंग्स को, अपने सामान वगैरह को सेफ रखो, क्योंकि वहाँ पे जेब कतरे हो सकते हैं पैसेंजर्स के बीच में। अब ऑब्वियस बात है ट्रेन के अंदर पैसेंजर दो तो बैठे नहीं होंगे, बहुत सारे बैठे होंगे, हाँ कि ना, तो दो से ज़्यादा की बात हो रही है, उन पैसेंजर्स का आपस में कोई रिलेशन भी नहीं है, तो उस केस में आपको क्या लगाना पड़ेगा, अमंग द पैसेंजर्स लिखना पड़ेगा। एक न्यू पीस एग्रीमेंट साइन हुआ है इंडिया, चाइना, पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच में, और जैसा मैंने अभी आपको बताया, अगर डील साइन करने की बात हो, मैच खेलने की बात हो, यानी कोई ऐसा सेंटेंस अगर लिख दिया जाए, कोई ऐसी वर्ब लिख दी जाए जिससे क्लियर हो कि जो एलिमेंट्स हैं इनका आपस में रिलेशन इस्टेब्लिश हो रहा है, तो उस केस के अंदर दो से ज़्यादा के लिए भी आप क्या लगाओगे, बिटवीन लगाओगे। यहाँ अमंग नहीं आएगा, बिटवीन आएगा। क्लियर हो गया। ये वाले एरर अब देखने को नहीं मिलते हैं कि दो के लिए ये लगाना, इसमें फंसता है बच्चे, एक पॉइंट भूल जाते हैं, हालाँकि मैं हर बैच में पढ़ाता हूँ लेकिन फिर भी बच्चे पता नहीं क्यों इस पॉइंट को भूल जाते हैं। अगर डील साइन करने की बात है, मैच खेलने की बात है, कोई ऐसी बात है कि जिसमें एलिमेंट्स का आपस में रिलेशन है, तो दो से ज़्यादा भी होंगे तो भी बिटवीन लगेगा।
अब ये जो नेक्स्ट वाला कॉन्सेप्ट है जी, इसके आगे के जो दो या तीन कॉन्सेप्ट हैं, देखो इनकी कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। प्रीपोजिशन के एक तो कुछ छुटपुट से कॉन्सेप्ट होते हैं, उनमें से जो इंपॉर्टेंट थे मैंने आपको करा दिए। बाकी जो कॉन्सेप्ट हैं, जैसे फिक्स प्रीपोजिशन हो गया या एक ही वर्ड के साथ अलग अलग लगने वाली प्रीपोजिशन होगी, वो vocab जैसा पार्ट है, उसकी कोई लिमिट नहीं है। अब इसमें मैं ऐसा नहीं कर सकता कि मैं आपको इंपॉर्टेंट में कितने करा दूँ। आ रही बात समझिए, वो तो vocab वाली बात हो गई। जैसे आपने पढ़ रखा होगा कि भैया डाई के साथ इन भी लगता है, डाई के साथ ऑफ भी लगता है, डाई के साथ फॉर भी लगता है। ऐसे आपने पढ़ा होगा कंप्लेन के साथ ऑफ भी आता है, कंप्लेन के साथ अबाउट भी आता है, अगेंस्ट भी आता है। ऐसे आपने पढ़ रखे ना कौन सा किस केस में लगाना है। एक तो ये वाली बात, ठीक है, ये उसी तर्ज पे है, मतलब उसी बेस पर ये वाला, जैसे एंग्री के साथ एट भी आता है और एंग्री के साथ विद भी आता है, कौन सा कब लगाएँ। एक तो इस टाइप के सवाल, और एक वो फिक्स प्रीपोजिशन वाले आपने सुना होगा, एक्यूज्ड के साथ ऑफ आता है, कोप के साथ विद आता है, इंसिस्ट के साथ ऑन आता है, फिक्स प्रीपोजिशन वाली बात, कॉन्फिडेंट के साथ ऑफ आता है। अब इन दो रूल्स की कोई लिमिट नहीं है, ठीक है। ये देखो ये vocab टाइप का पार्ट है, ये तो आपको कोई पीडीएफ वगैरह जैसे होती है, अगर आपके पास नहीं है तो मैं आपको बता देता हूँ, आप एक काम करना, जो जहाँ से आप ये क्लासेस की पीडीएफ लेते हो ना, नीचे कमेंट में मेरी ऐप का लिंक पिंड है, वहाँ से जब आप उसको ऐप को इंस्टॉल करोगे, जो फ्री पीडीएफ जहाँ से क्लासेस की पीडीएफ मिलती है ना, वहीं पे vocab के अंदर जाओगे आपको फिक्स प्रीपोजिशन की पीडीएफ मिल जाएगी, ठीक है। तो उसके अंदर आपको इस टाइप वाली पीडीएफ भी, मतलब इस टाइप वाली प्रीपोजिशन भी कि एंग्री के साथ ये कब आता है, ये कब आता है, और फिक्स प्रीपोजिशन दोनों ही आपको उस पीडीएफ से आपकी कवर हो जाएंगी, वहाँ से कर लेना। और इसके अलावा आप चाहो तो मैंने यूट्यूब के ऊपर ही एक 150 मोस्ट इंपॉर्टेंट फिक्स प्रीपोजिशन की एक वीडियो बना रखी है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी देख लेना, ठीक है। आप ये समझो कि वो वीडियो इसका पार्ट ही है, ठीक। ये जो 87 और 88 नंबर रूल है ना, वैसे अब दिखने में तो ये दो मिनट में कवर कर दूंगा मैं, लेकिन ये अपने आप में ग्रंथ है। तो आप ये समझना कि वो जो डेढ़ दो घंटे की, ढाई घंटे की भी हो सकती है शायद, वो जो वीडियो है डेढ़ one fifty most important fix prepositions, वो समझना कि आप इसी वीडियो का पार्ट है और उस वीडियो को देख लेना, ठीक है। मैं एक काम करूंगा, मैं उस वीडियो को playlist में भी ऐड कर दूंगा, या मोस्ट प्रोबेबली मैंने कर भी रखी होगी, ठीक है। जब आप इसकी playlist में जाते हो तो मैंने ऑलरेडी डाल रखी होगी। करो जरा इनको। हाँ जी, जब आप किसी व्यक्ति से एंग्री होते हो तो विद आता है, जब आप किसी चीज पर गुस्सा होते हो तो एट आता है। तो मैं मेरी माँ से गुस्सा था, किसी व्यक्ति से गुस्सा होने के लिए क्या आता है? विद आता है। और जब आप किसी चीज पर गुस्सा होते हो, मैं मेरे फोन की परफॉर्मेंस पर नाराज था, उस पर गुस्सा था, तब क्या आता है? एट आता है।
अब इस टाइप के इनकी कोई लिमिट नहीं आ रही है, तो सीधा vocab टाइप की बातें हैं, है ना। बस मैंने आपको बता दिया कि इस टाइप की चीज़ें आती हैं। ये भी उसी टाइप का है जो अभी मैं अभी पीछे बताया, ये भी वैसा ही एक एग्जाम्पल है कि सप्लाई के साथ टू भी आता है, सप्लाई के साथ विद भी आता है, स्ट्रक्चर की बात है। अगर सप्लाई समथिंग पहले चीज लिखोगे, he supplied food to the poor, उसने फूड सप्लाई किया गरीबों को, पहले चीज लिखोगे फिर जिनको दिया वो लिखोगे तो टू आएगा, लेकिन पहले अगर जिनको दिया वो लिख दोगे बाद में चीज लिखोगे तो विद आएगा। He supplied the poor, he supplied the poor with food, structure की बात है, है ना। और किसी चीज के लिए सप्लाई करना, पर्पस के लिए तो फॉर आता है, तो देखो आपको पता ही है, है ना, किसी चीज के लिए मतलब पर्पस बताने की प्रीपोजिशन फॉर होती है। बताओ जरा इसमें क्या आएगा। वीडियो पॉज करके करना है, खाली नहीं बैठना है। हाँ जी, Shruti started a new business with her brother. Shruti ने नया बिजनेस स्टार्ट किया अपने भाई के साथ, जिसमें वो सप्लाई करती है स्टेशनरी सबके सब स्कूलों को। सप्लाई करती है कोई चीज किसी को, पहले चीज लिखी फिर जिनको सप्लाई करती है वो लिखा, तो यहाँ पे क्या प्रीपोजिशन आएगी, supply something to somebody. Clear हुई इतनी बात। When my brother was quarantine during Covid outbreak, जब मेरा ब्रदर कोविड के दौरान क्वारंटीन हुआ, I supplied him to food and medicine, मैंने उसको फूड एंड मेडिसिन दी। तो अगर पहले फूड एंड मेडिसिन लिखते बाद में हिम लिखते तो, तो टू आ जाता, I supplied food and medicine to him. लेकिन अगर पहले हिम लिखोगे तो फिर क्या प्रीपोजिशन लगानी पड़ेगी, सप्लाई समबडी विद समथिंग। और मैं मेडिसिन सप्लाई करता हूँ गरीबों को, पहले चीज़ लिखी फिर इंसान लिखे तो टू आ गया। लेकिन आगे देखो, उनके ट्रीटमेंट के लिए पर्पस को बताने की प्रीपोजिशन फॉर होती है, इसमें तो कोई शंका है ही नहीं। चलो जी, फिक्स प्रीपोजिशन जैसा मैंने आपको बताया, सबसे ज़्यादा पेपर्स में जो दिखती हैं वो ये पांच दिखती हैं। एक्यूज के साथ ऑफ आता है, कोप के साथ विद आता है, डिस्पोज के साथ ऑफ आता है, अफ्रेड के साथ ऑफ आता है, डिफरेंट के साथ फ्रॉम आता है। सबसे ज़्यादा एग्जाम्स में ये दिखती हैं। एक्यूज ऑफ तो पता नहीं मतलब कितनी बार आ गया हुआ, कोई गिनती ही नहीं है। ठीक, ये फिक्स प्रीपोजिशन है, कैसे इन पे सवाल बनते हैं देखो मैं फिर बता रहा हूँ। देखो यार ये वीडियो देखो अभी जैसे छोटी सी है ना, अभी 36 मिनट्स ही हुए हैं और एक रूल के बाद ये खत्म भी हो जाएगी। तो आपको ऐसा लगा यार प्रीपोजिशन अपने आप में तो बहुत बड़ा चैप्टर है, लेकिन सर ने तो इसको बहुत जल्दी खत्म कर दिया। समझने की कोशिश करना है, जो लास्ट के तीन रूल हैं फिक्स प्रीपोजिशन पर बेस्ड और फिक्स प्रीपोजिशन की कोई लिमिट नहीं है।
लेकिन उसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना रखी है 150 मोस्ट रिपीटेड या मोस्ट इंपॉर्टेंट फिक्स प्रीपोजिशंस। उस वीडियो को आप इस वीडियो का पार्ट मानिएगा, ठीक है जी, उसको देख लेना। जिस playlist में आपको ये वीडियो दिख रही है ना, उसी playlist में वो वीडियो भी डली हुई है, उसको देखना है आपको। चलो करो जरा इनको। रोहन वॉज एक्यूज्ड फॉर, बहुत सुनने में अच्छा लगा एक्यूज्ड फॉर, रोहन को एक्यूज किया गया थेफ्ट और फ्रॉड के लिए, ऐसा बहुत मन करेगा हिंदी करके करने का, लेकिन एक्यूज के साथ प्रीपोजिशन बच्चे ऑफ आती है। Rohan was accused of this thing, वो इस चीज के लिए एक्यूज्ड था, इस चीज का एक्यूज्ड था। आपको यहाँ पे इसको मीनिंग से नहीं करना है, एक्यूज के साथ ऑफ प्रीपोजिशन आती है, आपको याद रखना पड़ेगा, ठीक है। She has not been coming to office, वो ऑफिस नहीं आ रही है एक हफ्ते से क्योंकि वो अभी भी उसकी माँ की डेथ को उससे कोप कर रही है, उससे लड़ रही है, ठीक। बहुत बार लिखा होता है cope with, cope up with something, ठीक है, कोप अप विद, ये दो दो वाली कोई प्रीपोजिशन मतलब कोई फ्रेजल वर्ब नहीं होती, कोप विद है सही फ्रेजल वर्ब, ये अप जबरदस्ती लिखा होता है बहुत बार पेपर्स में, कोप विद आएगा। इनको करके दिखाओ जरा। डिस्पोज के साथ ऑफ आता है, लेकिन ओ डबल एफ वाला ऑफ नहीं, ओ एफ वाला होता क्या ना, हमें सुनने बोलने में बहुत अच्छा लगता है, ओ डबल एफ सेपरेशन वाला, ऐसे दूर वाला बहुत अच्छा लगेगा कि डिस्पोज के साथ ये वाला ऑफ लगा देते हैं, लेकिन सिंगल एफ वाला आना है, ठीक, कि तुम्हें डिस्पोज ऑफ कर देने चाहिए वो सारे के सारे एक्स्ट्रा आइटम जो तुमने पिछले दो साल में यूज नहीं किए। Neha can not go to jung-, go to the jungle for camping, Neha जंगल नहीं जा सकती कैंपिंग के लिए क्योंकि वो वाइल्ड एनिमल से डरती है। अफ्रेड के साथ प्रीपोजिशन आती है जी ऑफ, अफ्रेड ऑफ समथिंग। तुम्हारी जो कड़ी है, करी है, तरी जिसको बोलते हैं सब्जी की तरी, है ना, वो डिफरेंट टेस्ट कर रही है उससे जो हमने तुम्हारे माँ के घर पे खाई थी। अब डिफरेंट के साथ क्या प्रीपोजिशन आती है, डिफरेंट फ्रॉम, ना कि डिफरेंट देन। क्लियर होगी इतनी बात। आज के लास्ट कॉन्सेप्ट पर आ जाइए। लंबा चौड़ा सा रूल है देखो दिखने में। अगर एक इन्फिनेटिव का यूज डिस्क्राइब करने के लिए किया जाए किसी नाउन या प्रोनाउन को, तो वह नाउन या प्रोनाउन उस इन्फिनेटिव में आई वर्ब का ऑब्जेक्ट होना चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो प्रीपोजिशन का यूज करें। इसको आओ मैं समझाता हूँ। मैंने एक सेंटेंस लिखा, I need something.
to eat, ठीक। और एक मैंने सेंटेंस लिखा I need somebody to eat, ठीक। ये दो सेंटेंस मैंने लिखे। I need something, मुझे जरूरत है किसी, मुझे I need something, मुझे कुछ चाहिए। कुछ क्यों चाहिए? खाने के लिए। समथिंग क्या काम आएगा? समथिंग का पर्पस क्या है? खाया जाना, ठीक। ईट का ऑब्जेक्ट समथिंग हो सकता है, आई एट समथिंग, मैंने कुछ खाया था, बिल्कुल हो सकता है, तो यहाँ तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे ही मैंने ये लिख दिया I need somebody to eat, तो अब ये पता क्या हो गया, ये टू ईट किसके लिए आ गया? समबडी के लिए आ गया। ईट वर्ब का ऑब्जेक्ट आपने समबडी को बना दिया। Infinitive, gerund, participle, semi verb होते हैं, अर्ध वर्ब होते हैं, इसमें भी तो वर्ब का अंश है। इस सेंटेंस का मतलब पता क्या है? I need somebody to eat का मतलब हो जाएगा मुझे कोई चाहिए जिसको मैं खा जाऊं। नरभक्षक हो क्या? कहना क्या था कि मुझे कोई चाहिए जिसके साथ मैं खा सकूं, हाँ कि ना, तन्हा हूं, अकेला हूं। I need somebody to eat with, किसी के साथ। आई कुछ मेरी बात समझ में? और एग्जाम्पल से आपको समझाने की कोशिश करता हूं। I need a chair to sit, ठीक है, मुझे कुर्सी चाहिए बैठने के लिए। अब देखो है क्या, सब में नोटिस करना, जब एक नाउन या प्रोनाउन के साथ एक इन्फिनेटिव दिया हो जो उसका पर्पस बता रहा हो, जब एक नाउन या प्रोनाउन के साथ एक इन्फिनेटिव दिया हो जो उसका पर्पस बता रहा हो, तो इसमें आई वर्ब का ऑब्जेक्ट ये होना चाहिए। है तो बहुत अच्छी बात है, जैसे ये नो एरर हो गया, ईट का ऑब्जेक्ट समथिंग बन सकता है तो नो एरर हो गया, हाँ क्या ना। लेकिन I need a chair to sit, sit का ऑब्जेक्ट चेयर हो सकता है, आई सिट अ चेयर लिख सकता हूँ? नहीं लिख सकता ना, ऑन प्रीपोजिशन चाहिए होती है। सिट वर्ब का ऑब्जेक्ट चेयर नहीं हो सकता, तो यहाँ पे आपको ऑन लगानी पड़ेगी। I need a chair to sit on. तो जब भी एक नाउन या प्रोनाउन के साथ इन्फिनेटिव लिखो और वो इन्फिनेटिव इसका पर्पस बता रहा हो, समथिंग का क्या पर्पस है, खाया जाना, समबडी का क्या पर्पस है, खाया जाना, गलत हो गया तो इसलिए विद लगाना पड़ा ना, किसी के साथ खाना करना पड़ा। ऐसे ही चेयर का क्या पर्पस है, उसके ऊपर बैठना, चेयर पर बैठना, ये ऑन आपको लगाना पड़ेगा मीनिंग को देने के लिए। जब भी एक नाउन या प्रोनाउन के साथ इन्फिनेटिव लिखा और वो इन्फिनेटिव इसका पर्पस बताने के लिए लिखा हो, तो इसमें आई वर्ब का ऑब्जेक्ट ही बनना चाहिए। बनता है अच्छी बात, नहीं बनता है तो प्रीपोजिशन लगाओ अटैच करने वाली। सिट का ऑब्जेक्ट चेयर नहीं बन सकता तो ऑन से कनेक्ट कर दिया। ऐसे ईट का ऑब्जेक्ट समबडी नहीं बन सकता था तो विद से कनेक्ट कर दिया। क्लियर होगी इतनी बात? हाँ जी, अब इन दोनों को करके दिखाओ जरा।
Sudhir was upset about losing his job. Sudhir इस चीज़ को लेके अपनी जॉब को खोने को लेकर अपसेट था, but he had no one to talk, लेकिन उसके पास कोई था नहीं जिससे बात कर सके। ही सब्जेक्ट है, हैड मेन वर्ब है, नो वन उसका ऑब्जेक्ट हो गया। अब ये टू टॉक लगाया आपने नो वन के लिए, है ना। टू टॉक किसका पर्पज है? नो वन का पर्पज है। अब मुझे बताओ, आई टॉक नो वन ऐसा लिख सकते हैं? आई टॉक नो वन, क्या टॉक के बाद सीधा नो वन लिख सकते हो? नहीं लिख सकते ना। I talk to nobody, I talk to no one, I talk to Rahul. Talk के बाद प्रीपोजिशन लगानी पड़ती है ह्यूमन बीइंग लिखने के लिए, तो यहाँ पे भी आपको टू लगाना पड़ेगा। He had no one to talk to. जब भी एक नाउन या प्रोनाउन के साथ एक इन्फिनेटिव लिखा होगा जो इसका पर्पस बता रहा होगा, तो इसमें आई वर्ब का ऑब्जेक्ट ये बनना चाहिए। बन जाए बहुत अच्छी बात, ना बने तो प्रीपोजिशन लगानी पड़ेगी। He lives with his parents because he has several health problems. वो अपने पेरेंट्स के साथ रहता है क्योंकि उसको बहुत सारी हेल्थ प्रॉब्लम्स हैं और उसको कोई चाहिए जिस पर वो भरोसा कर सके, जिस पर वो रिलाय कर सके। अब जरा समझना, and needs someone to rely. I rely somebody कि I rely on somebody? Rely verb का ऑब्जेक्ट क्या समवन हो सकता है? No, you rely on somebody. तो यहाँ पे आपको इसके बाद to preposition, sorry on preposition लगानी पड़ेगी। बोलो जी, क्लियर हो गई इतनी बात? ये वाला कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया। मैं एक बार आपको लास्ट में फिर याद दिला दूं कि भाई ये जो प्रीपोजिशन की आज जो अपन ने मोस्ट इंपॉर्टेंट रूल्स की जो वीडियो देखी, ये अपने आप में छोटी दिख रही होगी, लेकिन वो जो 150 most important preposition fix preposition वाली वीडियो है, आप इसका पार्ट मानिएगा उस वीडियो को, है ना, वो भी इसके साथ अटैच है, वो भी आपको देखनी है। इसी playlist के अंदर जहाँ पे ये वीडियो आप देख रहे हैं उसी playlist के अंदर वो वीडियो डली हुई है। नहीं तो यूट्यूब पे वैसे सर्च कर लेना 150 most important fix preposition by Aman sir, तो भी आपको वीडियो मिल जाएगी। ठीक है, उम्मीद करता हूं कि ये जो सीरीज है इससे बहुत कुछ सीखने को मिल रहा होगा, सारे कॉन्सेप्ट्स रिवाइज हो रहे होंगे। ये आज अपनी सेकंड लास्ट वीडियो थी, नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपने 100 रूल्स पूरे हो जाएंगे। आप इसको 100 गोल्डन रूल्स ऑफ ग्रामर कह लें, 100 most repeated rules of grammar कह लें, 100 most important rules of grammar कह लें, जो आपका मन करे। लेकिन ये 100 जो कॉन्सेप्ट्स हैं, जो रूल्स हैं, वो बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। ठीक, उनको आपको पेपर से पहले ज़रूर रिवाइज करके जाना चाहिए। ये आपका होमवर्क है। ठीक, इसके आंसर मुझे कमेंट करके बताइएगा, और अगर ये सीरीज़ अच्छी लग रही हो तो वो एल्गोरिदम के लिए लाइक कमेंट शेयर वाला काम देख लेना। नेक्स्ट वीडियो भी मैं जल्दी ही डाल दूंगा ताकि अपनी ये सीरीज़ पूरी हो जाए। ठीक, आज के लिए गुड नाइट।